Hello guys, welcome back in this video. एक महत्वपूर्ण अपडेट के साथ मैं उपस्थित हूं। क्या है महत्वपूर्ण अपडेट, आइए देखते हैं। जेएसएससी झारखंड छब्बीस हजार शिक्षक भर्ती पर से रोक हटी, फिर से लिए जाएंगे आवेदन। जी हाँ दोस्तों, झारखंड में छब्बीस हजार शिक्षक की भर्ती प्रक्रिया जो चालू हुई थी, जो फिर रुकी थी, फिर से चालू हो चुकी है, फिर से लिए जाएंगे आवेदन। क्या है अपडेट, आइए देखते हैं इस वीडियो में। एक अनुरोध होगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमसे जुड़ जाएं और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें ताकि सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिल पाए। वीडियो स्टार्ट करते हैं। झारखंड में जेएसएससी के छब्बीस हज़ार सहायक आचार्य भर्ती पर से कोर्ट ने रोक हटा ली है। प्रार्थियों के लिए एक सौ सीट रिक्त रखने का निर्देश दिया गया है। सहायक आचार्य की नियुक्ति के लिए फिर से आवेदन लिए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, सहायक आचार्य की जो कहा जाए कि ऑनलाइन भर्ती प्रक्रिया चालू हुई थी वो फिर से चालू हो चुकी है और कहा जाए कि प्रार्थियों के लिए एक सौ सीट जो है रिक्त रखने का निर्देश दिया गया है, है ना। क्या है आगे देखते हैं। झारखंड में छब्बीस हजार एक सहायक आचार्यों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। झारखंड हाईकोर्ट ने नियुक्ति के लिए निकले विज्ञापन पर लगी रोक वापस ले ली है। वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने फॉर्म डाला है और जिन्होंने नहीं डाला है उनके लिए कहा जाए कि एक खुशखबरी है, एक कहा जाए कि गुड न्यूज है कि जो झारखंड हाई कोर्ट ने नियुक्ति के लिए निकले विज्ञापन पर से रोक वापस ले ली है। साथ ही प्रार्थियों के लिए एक सौ सीट जो है रिक्त रखने का निर्देश दिया है। चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा और जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने गुरुवार को यह निर्देश दिया। इसके पूर्व हाईकोर्ट में पाँच सितंबर को नियुक्ति के लिए निकले विज्ञापन पर रोक लगा दी गई थी। अदालत ने सरकार और जेएसएससी से जवाब मांगा था। इस दौरान जेएसएससी की ओर से अधिवक्ता संजय पीपरवाला एवं प्रिंस कुमार ने अदालत को बताया कि सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली दो हज़ार बाईस में संविदा पर शिक्षा विभाग में कार्यरत कर्मियों को पचास प्रतिशत आरक्षण की सुविधा दी गई थी। बाद में संविदा कर्मियों को आरक्षण समाप्त कर दिया गया और नियमावली संशोधित की गई। सर, सरकार ने संशोधित सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली दो हज़ार तेईस बनाई, जिसके तहत अब केवल पारा शिक्षक ही आचार्य सहायक आचार्य भर्ती में पचास प्रतिशत आरक्षण देने का प्रावधान है। वहीं सरकार का पक्ष रखते हुए महाधिवक्ता राजीव रंजन ने अदालत से रोक हटाने का आग्रह किया। उन्होंने कहा कि नियुक्ति अनिवार्य है, इसलिए नियुक्ति प्रक्रिया जारी रखने की अनुमति दी जाए और रोक हटा ली जाए। हाईकोर्ट ने इस आग्रह को स्वीकार करते हुए रोक वापस ले ली है। पहली बार हो रही छब्बीस हजार एक पदों की नियुक्ति झारखंड में पहली बार छब्बीस हजार नियुक्ति जो है सहायक आचार्य की नियुक्ति होनी है। इसमें पारा शिक्षकों के लिए बारह हजार आठ सौ अड़सठ पद आरक्षित है। फिर से लिए जाएंगे आवेदन। जी हाँ दोस्तों, जिन्होंने फॉर्म डाल दिया है उनको डालना नहीं है, जिन्होंने नहीं डाला है वो फॉर्म डालेंगे। आइए देखते हैं।
हाईकोर्ट के फैसले के बाद सहायक आचार्य की नियुक्ति के लिए फिर से आवेदन लिए जाएंगे। सहायक आचार्य के लिए पहले 8 अगस्त से आवेदन लिए जाने थे, हाँ, लेकिन बाद में आयोग ने इसकी तिथि बढ़ा दी थी। रोक हटने पर अब सरकार के निर्देश के बाद आयोग आवेदन की प्रकृति प्रक्रिया फिर से शुरू करेगा। इसमें जो आवेदन कर चुके हैं उन्हें दोबारा आवेदन की जरूरत नहीं होगी। जिन्होंने आवेदन नहीं किया है वे आवेदन कर सकेंगे। जी हाँ दोस्तों, वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने पूर्व में जो नियुक्ति प्रक्रिया 8 अगस्त से चालू हुई थी उसमें अगर फॉर्म डाल दिए हैं, अप्लाई कर दिए हैं, तो उनको अब आवेदन करने की पुनः जो है आवश्यकता नहीं है। फ्रेश जो है कहा जाए कि जो अभ्यर्थी होंगे उनको आवेदन करना है। कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग झारखंड प्रारंभिक विद्यालय प्रशिक्षित सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का जो कहा जाए कि सूचना है, ऑफिशियल साइट पर भी इनका दे दिया गया है, है ना, आप देख सकते हैं। और वही बातें आई हैं जो कि पहले जो है आदेश निकला था ऑनलाइन प्रक्रिया का, फिर उसे स्थगित कर दिया गया था, ठीक है, फिर बाद में जो है इसे चालू किया गया है। ये 6 तारीख के डेट में आया हुआ है, है ना, देख सकते हैं, है ना। और पुनः जो है जो दिनांक था उसको संशोधित किया गया है, तिथि को संशोधित किया गया है। आइए देखते हैं। रजिस्ट्रेशन की तिथि जो है 7/10/23 से लेकर के दिनांक 22/10/23 की मध्यरात्रि तक चलेंगे। परीक्षा शुल्क भुगतान जो है 24/10/2023 की मध्यरात्रि तक होंगे, है ना। और फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड की तिथि जो है दिनांक 26/10/23 की मध्यरात्रि तक होगा, है ना। और समर्पित ऑनलाइन आवेदन पत्र संशोधन अगर किसी प्रकार की त्रुटि हो जाती है तो वो 28/10/2023 से लेकर के 30/10/2023 की मध्यरात्रि तक हो पाएगा, ठीक है। और इस कहा जाए कि नोटिस में, इस सूचना में यह भी मेंशन कर दिया गया है कि जिन अभ्यर्थियों द्वारा दिनांक 16/8/23 से दिनांक 5/9/23 तक आवेदन समर्पित किया गया था, ठीक है, उन्हें आवेदन, उन्हें पुनः आवेदन समर्पित करने की आवश्यकता नहीं है, यानी उनको नहीं करना है। जो टेट है, JTET जो है वो भी नहीं हो पाया है संभव, कुछ वर्षों से ये लंबित है, है ना। तो ऐसे में एक जो सी टेट वाले हैं वो भी जो है कहा जाए कि वो भी कोर्ट के शरण में गए हुए हैं और उनका भी जो है केस चल रहा है। तो देखते हैं क्या हो सकता है। कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि इस परीक्षा में पेच तो है, पेच बना हुआ है, है ना। तो इस वीडियो में यह था महत्वपूर्ण अपडेट। ऐसे ही वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।